देना एक कैरेक्टर है। देना एक क्या है? कैरेक्टर है। और हमारा परमेश्वर क्या करता है? देता है। यदि आप बोलते हो मैं मुझे परमेश्वर में बढ़ना है, तो परमेश्वर में बढ़ने का मतलब है उसके कैरेक्टर में बढ़ना, उसके स्वभाव में बढ़ना। और आपका पिता, आपका फादर स्वयं वो देता है। आमीन। यदि आप रोमन्स की पुस्तक में पढ़ोगे, वहां पे इस प्रकार लिखा हुआ है कि जिसने अपने एक लौता पुत्र को नहीं छोड़ा, वो तुम्हें और भी चीज दे सकता है। यदि वो एक लौता पुत्र को दे सकता है तो तुम्हें और भी चीज दे सकता है। सो जब देने की ये शिक्षा खाली देने की बात नहीं है, देने की शिक्षा ये दिखाता है कि आपके अंदर यीशु मसीह का कैरेक्टर है या आपके अंदर स्वर्गीय पिता का कैरेक्टर है। तो वो बंदा कभी दे ही नहीं पाता जो नया जन्म पाया हुआ नहीं है। वही लोग परमेश्वर के राज्य में बीज बो पाएंगे या परमेश्वर को दे पाएंगे जिन जो नया जन्म पाए हुए विश्वासी है। आमीन। क्योंकि जब आप नया जन्म पाते हो तो आपके अंदर किसका कैरेक्टर आता है? यीशु मसीह का कैरेक्टर आता है। क्योंकि जैसे आपके माँ बाप होंगे ऐसे ही आप भी रहोगे। जो माँ बाप के अंदर कैरेक्टर होता है वही किसके ऊपर आता है? बच्चों के ऊपर आता है। सेम कैरेक्टर जो माँ के ऊपर होता है, सेम कैरेक्टर जो बाप के ऊपर होता है, वही कैरेक्टर किसके ऊपर आता है? बच्चों के ऊपर दिखना शुरू करता है। तो सेम यदि आप बोलते हो कि मैं परमेश्वर से पैदा हुआ हूं और आप देने में हिचकिचाते हो, आप दे नहीं पा रहे हो, आप जेनरोसिटी नहीं हो, आप उदार देने वाले बंदे नहीं हो, उदारता से देने वाले बंदे नहीं हो, तो ये एक साइन है अभी तक आप प्रभु में पैदा नहीं हुए हो। आपको नया जन्म लेने की जरूरत है। आमीन। एक प्रेम आज्ञा नहीं है आज। किन लोग बोलते हैं प्रेम आज्ञा है। प्रेम आपका स्वभाव होना चाहिए, क्षमा करना आपका स्वभाव होना चाहिए, क्योंकि हेवनली फादर प्रेम करता है, उनको भी प्रेम करता है जो धर्मी है, उनको भी प्रेम करता है जो अधर्मी है। आमीन। तो जब आपके अंदर परमेश्वर का स्वभाव आ जाएगा, आप उनको भी प्यार करोगे जो आपसे प्यार करते हैं, उनको भी प्यार करोगे जो आपसे नफरत करते हैं, आप उनको भी क्षमा करोगे जो आपके साथ गलत कर रहे हैं, क्योंकि ये क्या है, कैरेक्टर आपके जीवन में आना शुरू करेगा। तो नया जन्म पाना बड़ा इंपॉर्टेंस है और आप सब लोगों ने नया जन्म पाया हुआ है। जिस दिन आप विश्वास करते हो आप क्या पाते हो? नया जन्म पाते हो। जब आप नया जन्म पाते हो तो परमेश्वर आपको देने वाला बनाता है। बाइबल में भी लिखा हुआ है, लेने से ब्लेसेड क्या है? देना है। लेने से ब्लेसेड क्या है? देना है। परमेश्वर ने प्रेम किया और दे दिया। प्रेम क्या होता है? देना होता है। परमेश्वर ने टेस्ट किया अब्राहम को कि सच में अब्राहम मेरे से प्यार करता है। तो परमेश्वर ने अब्राहम से वो चीज मांगा जिससे अब्राहम बहुत प्यार करता था। अब्राहम धन से प्यार नहीं करता था, अब्राहम संसारिक वस्तु से प्यार नहीं करता था। अब्राहम जो परमेश्वर ने उसको 25 साल के बाद दिया हुआ औलाद जिसका नाम इसहाक है, उससे बहुत ज्यादा प्यार करता था। परमेश्वर ने कौन सा चीज मांगा? जिससे अब्राहम प्यार करता है। तो कई बार परमेश्वर चाहता है कि आप अपने लाइफ में सबसे पहले उठा किसको दो? परमेश्वर को दो।
पहला स्थान किसको देना है? परमेश्वर को देना है। और परमेश्वर ने बोला अब्राहम को, जो तेरे पास औलाद है उसको बलि कर दे मेरे लिए। क्या अब्राहम ने सोचा? अब्राहम ने अपनी पत्नी के पास गया, मैं क्या करूं क्या नहीं करूं? क्योंकि जो अब्रा देखो अब्राहम परमेश्वर से बहुत प्यार करता था। यदि आप परमेश्वर से प्यार करते हो, आप अच्छे से अच्छी वस्तु जो आपके पास है आप देने से रोकोगे नहीं। आमीन। और अब्राहम ने क्या किया? बलिदान करने के लिए गया। हमें पता है स्टोरी, प्रभु ने रोक दिया उसको और प्रभु ने बोला कि सचमुच तू मेरी आज्ञाओं को क्या करता है? मानता है, और मैं तुझे अब क्या करूंगा? बढ़ाऊंगा और मैं तुझे श्रेष्ठ करूंगा। आमीन। परमेश्वर चाहता है कि जैसे उसने अब्राहम के जीवन में एक कैरेक्टर को पैदा करा दिया, देने वाला कैरेक्टर, ऐसा ही वो हमारे जीवन में भी चाहता है कि हम देने वाले बन जाएं। क्योंकि जो समृद्धि है, जो अबंडेंस है और जो अमीरता है, उन्हीं को मिलेगा जिनके अंदर देने का कैरेक्टर है। यदि आप जेनरस नहीं हो, यदि आप देने में आगे नहीं हो, आप जो आप प्राप्त करने की कोशिश करते हो ना, आपको कभी नहीं मिलेगा। धन संपत्ति उन्हीं के पास ज्यादा आएंगे जो क्या करते हैं? देते हैं। बोलो देते हैं। यदि आप पढ़ोगे परमेश्वर के वचन में मत्ती छह के उन्नीस में लिखा हुआ है, अपने लिए पृथ्वी पर धन इकट्ठा मत करो, जहां कीड़ा काई बिगाड़ते हैं, जहां चोर से लगते और चुराते हैं। परंतु अपने लिए क्या करो? स्वर्ग में धन इकट्ठा करो, जहां ना तो कीड़ा है ना तो काई बिगाड़ते हैं, जहां ना चोरी होता है ना कोई सेध लगता है वहां पे। आमीन। तो स्वर्ग में धन इकट्ठा करने का मतलब क्या है? परमेश्वर के राज्य में बीज बोना। स्वर्ग के राज्य में बीज इकट्ठा करने का मतलब क्या है? धन इकट्ठा करने का मतलब है परमेश्वर के घर में बीज बोना। यदि आज आपके पास घर में पैसा है, अकाउंट में पैसा है, पर यदि आप बीज बोने वाले बंदे नहीं हो तो वो पैसा बाइबल कहती है चोर चोरी कर सकता है। उस पैसा में क्या लग सकता है? कीड़े लग सकते हैं, सेध लग सकते हैं, वो चोरी हो सकता है। दवाइयों के द्वारा आज जा रहा है कितने सारे लोगों का पैसा, आपको पता है? पैसा कमा तो रहे, दवाइयों के द्वारा जा रहा है, अलग अलग परेशानी आ जाती है। पैसा आया नहीं, अलग परेशानी आ गया। पैसा उन्होंने सैलरी रिसीव कर लिया, पैसा बचा नहीं, अलग अलग प्रॉब्लम्स में जा रहा है, अलग अलग दिक्कत में जा रहा है। क्यों? क्योंकि एक चोर है जो आपके पैसों को चोरी कर रहा है। यदि आप मलाकी तीन की ग्यारह पढ़ोगे, और मैं चाहता हूं आप निकाले, क्योंकि मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि गरीबी और चोरी करने वाला एक आत्मा है जो आपके धन को चोरी करता है और आपको नाश करता है। आमीन। यदि आप मलाकी तीन के ग्यारह में पढ़ोगे, यहाँ पे इस प्रकार लिखा हुआ है, यदि आप परमेश्वर के वचनों को पढ़ोगे, यहाँ पे लिखा हुआ है, कि मैं तुम्हारे लिए नाश करने वालों को ऐसा डांटूँगा कि वो तुम्हारे भूमि की उपज को नाश नहीं कर पाएगा। तुम्हारी दाखलता के फल कच्चे नहीं गिरेंगे। आप दाखलता लगा रहे हो, उसमें फल है, पर वो फल कच्चे गिर रहे हैं। आप बिजनेस कर रहे हो, पर बिजनेस में कोई बेनिफिट नहीं आ रहा है। आप जॉब कर रहे हो और आपने मेहनत किया पूरे महीने और आपने सैलरी को रिसीव किया, और वो पैसा जो सैलरी आपने रिसीव किया उसको आप खा नहीं पा रहे हो, पहन नहीं पा रहे हो। शैतान चोरी कर रहा है, दवाइयों में जा रहा है, अलग-अलग चीजों में जा रहा है। तो बाइबल बोलता है कि एक चोरी करने वाला है, एक नाश करने वाला है, मैं उसको डांटूँगा। मैं उसको क्या करूँगा? तो ये कभी मत सोचे यदि आपका आज पैसा नहीं बचता तो एक रीजन है पैसा ना बचने का। एक चोर आपका पीछे है, एक खाने वाला आपका पीछे है। इमेजिन करो आपने खेत में पेड़ लगा दिया अलग-अलग फल फ्रूट्स का, फल दिखने वाले थे और दिखते दिखते वो क्या हो गए, कच्चे ही गिरते जा रहे हैं। मतलब आप नुकसान के ऊपर नुकसान में जा रहे हो, आप घाटा के ऊपर घाटा में जा रहे हो। तो ये दिखाता है एक आत्मा है जो आपके लाइफ में काम कर रहा है, जो आपके पैसों को नाश कर रहा है। आमीन। पैसे आया नहीं, अलग-अलग प्रॉब्लम्स आ गया, दिक्कत आ गया। इसलिए परमेश्वर का वचन क्या कहता है? परमेश्वर चाहता है कि तुम देने वाला बनो, परमेश्वर के राज्य में बीज बोने वाला बनो। अपना धन कहां पे इकट्ठा करो? स्वर्ग में इकट्ठा करो, क्योंकि जब तुम्हें जरूरत होगा स्वर्ग तुम्हें देना शुरू करेगा। बाइबल कहती है पृथ्वी पर धन इकट्ठा, यदि आप पृथ्वी पर धन इकट्ठा करोगे चोर क्या करेगा? चोरी करेगा। बाइबल कहती है अलग-अलग वहां पे कीड़े लगना शुरू हो जाएँगे, खाना शुरू करेंगे। पर यदि तू अपने फाइनेंस परमेश्वर के राज्य में बीज बोना शुरू करेगा, ठीक समय पे जब तुझे जरूरत होगा तू कटनी को देखना शुरू करेगा। तुझे भी कोई भी प्रकार की कमी घटी नहीं होगा जब तू परमेश्वर के राज्य में बीज बोना शुरू करेगा। कितने सारे लोग विश्वासी को एलर्जी हो जाता है जब उनको बीज के बारे में बताया जाता है। वो दिखाता है आप नया जन्म पाए हुए विश्वासी नहीं हो। वो दिखाता है आप परमेश्वर से प्यार नहीं करते हो। वो दिखाता है कि आप, आप, आप परमेश्वर से प्यार नहीं करते हो, क्योंकि जो परमेश्वर से प्यार करते हैं वो देने वाले होंगे। आमीन। परमेश्वर कहता है कि यदि तुम मेरे दास को एक गिलास पानी भी पिलाओगे उसका प्रतिफल भी मैं दूँगा। तो इमेजिन करो यदि आप अपने फाइनेंस को, अपने 10% को प्रभु के घर में बीज बो रहे हो, वो आपको कितना प्रतिफल देता होगा। परमेश्वर आपको बचाना चाह रहा है। आमीन। इसलिए मलाकी तीन के ग्यारह में क्या लिखा हुआ है? मैं तुम्हारे लिए नाश करने वालों को ऐसा घुटकूंगा कि वो तुम्हारे भूमि की उपज को नाश नहीं करेगा।
और तुम्हारे दाखलता के फल कभी कच्चे, पहले वो कच्चे गिरते थे, अब वो गिरेंगे नहीं, क्योंकि वो आत्मा को डांटेगा। पर ये आत्मा को कब डांटेगा? जब आप दसवांश को देते हो। आपका दसवांश देना परमेश्वर को आपके फाइनेंस में इनवाइट करना है। आमीन। यदि आप दसवांश नहीं दे रहे हो तो आप अपनी 90% में परमेश्वर को कैसे आप उसको बुला सकते हो, इनवाइट कर सकते हो? तो जब आप दसवांश देते हो तो वो एक इनविटेशन है, परमेश्वर आप मेरे 90% में आए, उसको बचाए, उसको मल्टीप्लाई करें। आमीन। इसलिए यदि आप मलाकी तीन के ग्यारह भी हमने पढ़ा, यदि इसका दस पढ़ोगे, दस में क्या लिखा हुआ है? सारे दसवांश भंडार में ले आओ। अपना धन कहां पे इकट्ठा करो? स्टोर हाउस में, भंडार में, परमेश्वर के राज्य में। ये वही है। सारे दसवांश कहां पे लेके आओ? भंडार में लेके आओ कि मेरे घर में क्या रहे? भोजन वस्तु रहे। चर्च में किसी भी प्रकार की कमी, यदि चर्च में कमी है, चर्च कमी में रहेगा। यदि चर्च के, चर्च के अंदर भरपूरता है, किसी भी प्रकार की कमी नहीं है, किसी भी प्रकार की घटी नहीं है, तो वो दिखाता है आप भी ब्लेसेड रहोगे यदि आप चर्च को देखोगे। चर्च का कमी आपके लाइफ में कमी को लेके आएगा। चर्च का बढ़ोतरी होना आपके जीवन में बढ़ोतरी को लेके आएगा। प्रभु दसवांश को क्यों मांग रहा है कि मेरे घर में कोई भी प्रकार की कमी ना हो। और सेनाओं का यहोवा ये कहता है, ऐसा करके मुझे परख और आकाश के झरोखे खोलकर तुम्हारे लिए ऊपर से क्या करूंगा, अपरंपार की आशीष की वर्षा करता हूं कि नहीं, तुम मुझे परखो। इसमें मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं। यहाँ पे लिखा हुआ है जो दसवांश है, इसको बोलते हैं मासेर बोलते हैं इसको। हिब्रू में क्या बोलते हैं इसको? मासेर। मासेर का मतलब है, यदि आप मासेर को ओरिजिनल रेंडरिंग में यदि आप इसको पढ़ोगे और ओरिजिनल, आ, मीनिंग में यदि आप पढ़ोगे, उसको बोलते हैं आसेर। आसेर का मतलब है अमीर हो जाना। क्या हो जाना? विश्वासी, आपको पता नहीं है, आपका दसवांश देने का मतलब ही है अमीर हो जाना। क्योंकि बाइबल क्या कहती है, जब तू दसवांश देगा तू मुझे परखना शुरू कर। मैं क्या करूंगा कि आकाश के झरोके, जो झरोके है ना, उसको बोलते हैं डैम। उसको क्या बोलते हैं? डैम। कभी आपने डैम देखा है? डैम क्या करता है, अलग-अलग नदी होती है, एक ही जगह में इकट्ठे होते हैं वो, और वो डैम वहां पे लगता है। यदि वो डैम खोल दिया जाए तो गांव डूब सकता है, शहर डूब सकता है। इसलिए वहां पे डैम लगाया जाता है ताकि वो पानी शहरों में ना आए। आमीन। तो आपका दसवांश देना आशीष के डैम को खोल देगा। जब वो डैम खुल जाएगा तो आशीष की वर्षा आपके जीवन में, आपके फाइनेंस में आना शुरू करेगा।
आकाश के झरोखे प्रार्थना से नहीं खोलते, आकाश के झरोखे फास्टिंग प्रेयर से नहीं खोलते। साउथ अफ्रीका में सबसे ज्यादा उपवास प्रार्थना होती है और वहां पे सबसे ज्यादा गरीब विश्वासी है। हमारे इंडिया में सबसे ज्यादा उपवास प्रेयर करते हैं और सबसे ज्यादा गरीब विश्वासी है। वाई? क्योंकि कितने लोगों को लगता है उपवास प्रार्थना हमें अमीर करता है, ऐसा नहीं है। एक प्रिंसिपल है, you have to follow that principle. जब तू दसवांश देगा आकाश के झरोखे तब खोलते हैं। प्रेयर, फास्टिंग प्रेयर नहीं, आकाश के झरोखे कब खोलते हैं? तेरे दसवांश देने से। आमीन। विश्वासी और ये पास्टर्स, यदि एक कलीसिया चलाने वाला पादरी भी कमी में तो वो दसवांश देता नहीं है। वो क्या करता नहीं है? दसवांश देता नहीं है। क्योंकि आशीष और आकाश के झरोखे या डैम उनके लिए खुल जाता है जो दसवांश देते हैं। आमीन। दसवांश का मतलब क्या है? अमीर हो जाना। और झरोखे का मतलब क्या है? डैम। परमेश्वर आपके लिए आशीष के डैम को खोल देगा जब आप अपना पेलोटा या दसवांश देके उसकी आदर करोगे। आमीन। ये एक कुंजी है जो आपको समृद्धि में लेके जाएगा। ये एक कुंजी है जो आपको अमीरता में लेके जाएगा। ये कभी मत सोचे कि जब मैं कलीसिया में बीज बो रहा हूं मैं पास्टर को दे रहा हूं। और ये कभी मत सोचे पास्टर्स, जब आप अपने मैन ऑफ गॉड को बीज दे रहे हो आप मैन ऑफ गॉड को दे रहे हो। क्योंकि बाइबल कहती है कुरनेलियुस, यदि आप बुक ऑफ एक्ट्स में पढ़ोगे उसका 10 चैप्टर 1 2 3 और 4 पढ़ोगे, वहां पे इस प्रकार लिखा हुआ है, कुरनेलियुस बहुत प्रार्थना करता था परमेश्वर से और वो क्या करता था? परमेश्वर के लोगों को दान देता था। क्या देता था? एक स्वर्गदूत आया कुरनेलियुस के पास और बाइबल कहती है स्वर्गदूत डर गया। और स्वर्गदूत पता क्या बोलता है? तेरी प्रार्थना है और तेरा दान स्वर्ग में पहुंच चुका है। कहां पे? स्वर्ग में पहुंच चुका है। इमेजिन करो, कुरनेलियुस यहूदियों को, परमेश्वर के लोगों को दान दे रहा है, परमेश्वर के वहां दान पहुंच चुका है। जब आप परमेश्वर के लोगों को ऑफरिंग देते हो आप परमेश्वर को दे रहे हो। जब आप परमेश्वर के दासों को ऑफरिंग दे रहे हो आप परमेश्वर को दे रहे हो। जब आप परमेश्वर के घर में ऑफरिंग बो रहे हो आप किसको दे रहे हो? परमेश्वर को दे रहे हो। तो जब आप ऑफरिंग को बो रहे हो आपके अंदर ये माइंड बनना चाहिए, मैं गॉड द फादर को दे रहा हूं, मैं हेवनली फादर को दे रहा हूं, मैं कोई इंसान को नहीं दे रहा हूं, मैं कोई, मैं कोई पास्टर्स को, मैं किसको दे रहा हूं? आपको समझ आ रही है? कुरनेलियुस ने किसको दान दिया? यहूदियों को। एंजल्स क्या बोल रहा है? तेरा दान कहां पहुंच गया? यहूदियों को दान दे रहा है। मुझे समझ नहीं आया, मैं बाइबल पढ़ रहा हूं, प्रभु आप क्या बोल रहे हो? कुरनेलियुस ने आपके लोगों को दान दिया और एंजल्स आगे बोल रहे हैं ये दान स्वर्ग में पहुंच चुका है। इसका मतलब जो फैमिली अब जिसमें बीज बोएगा वो स्वर्ग में उसका बीज पहुंचेगा। आप कोई इंसान को नहीं दे रहे हो, आप कोई पास्टर को खुश करने के लिए, आप हमें खुश करने के लिए इस मिनिस्ट्री में बीज ना बो। यदि ये करोगे आपको रिवॉर्ड नहीं मिलेगा।
आपको ये सोच के देना है, मैं प्रभु के लिए दे रहा हूँ, मैं प्रभु को दे रहा हूँ। आमीन। कितने सारे लोगों का बीज इसलिए काम नहीं करता क्योंकि वो लोगों को खुश करने के लिए देते हैं, पास्टर को खुश करने के लिए देते हैं। और कितने सारे पास्टर्स आज कमी में, क्यों? क्योंकि ये, ये प्रिंसिपल को यूज नहीं करते। वो दूसरों को सिखाएँगे बीज वो, वो दूसरों को सिखाएँगे ऑफरिंग दो, दसवांश दो, पर वो खुद उनकी ऑफरिंग दसवांश वो बीज नहीं बोते। आपको समझ आ रही है? इसलिए बड़ा इंपॉर्टेंस है। यदि आप अपने जीवन में अबंडेंस मनी को देखना चाहते हो, वो एक कुंजी है जो प्रभु ने बाइबल में हमें दी हुई है, वो आपका दसवांश है। आमीन। किन लोग बोलते हैं पास्टर जी हम तो बहुत कमी में, कमी के टाइम में परमेश्वर का वचन यदि आप देखोगे आप कमी में हो, आप घटी में, आपके पास कुछ नहीं है। यदि आप पढ़ोगे परमेश्वर का वचन, इसहाक परमेश्वर का बुद्धि से भरा हुआ व्यक्ति था। आप अपने जीवन में कब समृद्ध होते हुए जाओगे? जब आपको वचन का प्रिंसिपल पता है, जब आपको स्पिरिचुअल प्रिंसिपल पता है जो प्रभु ने आपको दिया है। इसहाक बाइबल कहती है एक देश में चला गया जहाँ पे अकाल पड़ गया। क्या पड़ गया? यदि आप उत्पत्ति 26 का एक पढ़ोगे, बाइबल वहाँ पे कहती है उस देश में क्या पड़ गया? अकाल पड़ गया। और परमेश्वर का वचन कहता है 12 अध्याय में इसहाक उस देश में गया जहाँ पे अकाल पड़ गया, कुछ नहीं है, दिक्कत हो गया, खाने में कमी में, सब चीज में कमी आ गया, घटी आ गया, खाने का कमी पड़ गया। ऐसे ही बहुत सारे लोगों के विश्वासी के जीवन में अकाल है, कंगालपन है, घटी है, पैसा कमा रहे बच नहीं रहा है, अकालपन की गंदी आत्माएँ, गरीबी की गंदी आत्माएँ काम कर रहा है। आपको पता है गरीबी एक श्राप है और गरीबी एक आत्मा है। गरीबी एक श्राप है, गरीबी एक आत्मा है। गरीब में रहना नम्रता नहीं है, गरीब में रहना वो एक श्राप दिखाता है। यदि आप कंटिन्यूअसली कमी में हो, गरीबी में हो, वो एक आप कर्ज के अंदर हो, पर बाइबल कहती है मसीह ने हमें उस कर्ज से आजाद करा दिया है। उसने आपके गरीबी को ले लिया है और अपना अमीरता आपको दे दी हुई है। अब मसीह में आपको गरीब नहीं रहना है। यूज करें इन प्रिंसिपल्स को और अमीर होते हुए जाए। हालेलुया। परमेश्वर नफरत करता है गरीबी से, इसलिए उसने क्रूस के पर आपकी गरीबी को लिया। यदि नफरत नहीं करता क्यों लेता और मैं रहने देता। आमीन। एक गरीब यीशु मसीह के पास आया और यीशु मसीह भी वहीं पे, और वहाँ पे एक स्त्री आके एक बहुमूल्य इत्र को यीशु के पैरों के क्या कर दिया, पैरों में तोड़ दिया और अपने बालों से पूछने लगा उसके पैर को। वो स्त्री ने, आपको पता है यीशु के चेले क्या बोलते थे? ये इत्र को बेच के हम गरीब को दे देते। यीशु कहता है गरीब तुम्हारे साथ सर्वदा रहेंगे, मैं तुम्हारे साथ सर्वदा। यीशु मसीह अपने आप को बोल रहे हैं मैं गरीब नहीं हूँ, बोलते गरीब तुम्हारे साथ सर्वदा, पर मैं तुम्हारे साथ सर्वदा। वो अपने आप को दिखा रहे ये गरीब है, मैं गरीब। तभी भी वो अमीर होने के बावजूद भी बाइबल कहते क्रूस के पर उसने आपकी गरीबी के स्तर आपको ले लिया, ताकि आप उसमें अमीर हो जाओ। आज अपने आप को रिफ्यूज करना है और नफरत करना है गरीबी से। आमीन। यदि आप पढ़ोगे उत्पत्ति में, इसहाक विजडम से भरा हुआ व्यक्ति था, संसारिक विजडम नहीं, आत्मिक विजडम। उसको पता है कमी में क्या करना है। कितने विश्वासी को पता नहीं है, कमी में रोते रहते हैं। प्रभु तू आकाश के झरोखों को खोल। हमने बाइबल में पढ़ा आकाश के झरोखे तब खुलते हैं, आपके उपवास प्रार्थना से नहीं, आपके फास्टिंग से नहीं, आपका आंसुओं से नहीं। आप कमी के टाइम में रो चिल्लाओ, कुछ नहीं होगा, कोई हालात नहीं बदलेगा जब तक आप बीज नहीं बोओगे, जब तक आप बीज नहीं बोओगे। क्योंकि गरीबी को नाश करेगा आपका बीज। आपका बीज एक हथियार है गरीबी को नाश करने का। आपका बीज एक हथियार है कमी को और कर्जा को नाश कर सकता है। आमीन। तो इसहाक के पास एक प्रिंसिपल था, प्रभु ने उसको सिखाया था कि अकाल के टाइम में तुझे क्या करना है, बीज बोना है। यदि आप उत्पत्ति 26 का 12 पढ़ोगे, फिर इसहाक ने उस देश में जोता और बोया। बोया उसने क्या किया? बोया। अकाल के टाइम में क्या किया? आपको अकाल के टाइम में क्या करना है? बीज बोना है। यदि आप आज घटी में हो, यदि आज आप कमी में हो, आपको बीज बोना सीखना है। लालची विश्वासी मत बने, इन पैसों के लिए मत जिए। आपका पैसा देना दिखाता है आप पैसे से प्यार नहीं करते हो, पर आप प्रभु से प्यार करते हो। यदि आप 10% प्रभु को नहीं दे रहे हो, ये एक प्योर साइन है आप लालची हो। प्रभु लालचियों को नहीं बढ़ाता। प्रभु देखेगा, मेरे पास ऐसे ऐसे दोस्त हैं, ऐसे ऐसे मैन ऑफ गॉड है जो 10% नहीं 20-30% अपना दसवांश निकालते हैं, और वो एक प्रूफ है आप प्रभु से ज्यादा प्यार करते हो। यदि आप पैसा नहीं दे रहे हो प्रभु को, वो एक साइन है आप किससे प्यार करते हो, पैसे से। इसलिए तो आप पकड़ के बैठे हुए हो, आप प्रभु के घर में नहीं दे रहे हो। पर इसहाक ने क्या किया? बोया। अकाल के टाइम में बोया, और उसी वर्ष में बाइबल कहती है 100 गुना फल को पाया। यहोवा ने उसको क्या दिया? जब तू बीज बोएगा यहोवा आशीष देगा। जब तू बीज बोएगा, दसवांश बोएगा, यहोवा उस बीज को आशीष देगा। और उसके बाद यदि आप बाइबल को पढ़ोगे, बहुत पावरफुल चीज है। उस देश में अकाल था, इसहाक ने परमेश्वर के वचन का प्रिंसिपल को यूज किया, बोने का प्रिंसिपल। जब उसने बोने का प्रिंसिपल को यूज किया, बाइबल के 13 में लिखा हुआ है, वो बढ़ा और उसकी उन्नति होती चली गई। पहले वो बढ़ा और उसकी उन्नति होती चली गई, यहां तक कि वो अति महान अमीर पुरुष हो गया।
अमीर आपको आपका बीज जब आप बोते हो, बोते रहते हो, बोते रहते हो, वो बीज बोना आपको अमीर करेगा। हमने क्या बोला था? दसवांश का मतलब क्या है? आसेर। आसेर का मतलब क्या है? अमीर हो जाना। आमीन। और उसके भेड़ बकरी गाय बैल बहुत से दास दासी बढ़ती गई, बढ़ती गई, बढ़ती गई। चौदह में लिखा हुआ है पलिस्ती लोग डर गए, उस देश के लोग डर गए। आपको समझ आ रही है? आप कहते हैं आज, आज लोग क्रिश्चियन से डरते क्यों नहीं है? क्योंकि पैसा नहीं है। क्या परमेश्वर पैसा देना नहीं चाहता? नहीं, ऐसा नहीं है। परमेश्वर पैसा देना चाहता है, पर हम आज प्रिंसिपल को यूज नहीं कर रहे। जब हम बोलते हैं ना पैसा की हम प्रचार करते हैं, वो पास्टर लूट रहा है। पास्टर लूट नहीं रहा है, पास्टर आपको एक प्रिंसिपल दे रहा है जिसके द्वारा आप अमीर हो सको। और आप मानना ना मानना आपका बात है। आमीन। और पर पास्टर प्रचार करता रहेगा, करता रहेगा। जिनको सत्य की जरूरत है वो रिसीव करेंगे। और बाइबल कहते हैं उस देश का राजा अबीमेलेक, सोलह में लिखा हुआ है, छब्बीस की सोलह उत्पत्ति, अबीमेलेक राजा इसहाक के पास आके बोलता है हमारे पास से यहां से चला जा, क्योंकि तेरे पास बहुत कुछ है, तू बहुत सामर्थ्य हो चुका है। आमीन। पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको समझ आ रही है? उसको ऑफ कर देना, ठीक है। परमेश्वर का वचन क्या कहता है कि यहां से चला जा। राजा क्या बोल रहा है? यहां से चला जा इसहाक को, क्योंकि तू हमसे भी सामर्थ्य हो चुका है। आमीन। पर इसहाक ने क्या किया? एक सिंपल सा, सिंपल सा कुंजी को यूज किया, और वो कुंजी क्या है? देना। अकाल के टाइम में उसने क्या किया? बीज बोया। कमी के टाइम में क्या किया उसने? बीज बोया। जब आज यदि आप कमी में हो तो कमी में आप इसलिए हो, पहले रीजन आप आज आप कमी में हो क्योंकि आप बीज नहीं बोते हो। आप बीज खाने वाला व्यक्ति हो। आप एक ऐसे बिलीवर्स हो जो बीज खा रहे हो। कभी अच्छा लगेगा बीज खाओगे? सेब खा लो, सेब के अंदर जो बीज है उसको खाओगे क्या होगा? आप बल पाओगे? कभी नहीं। परमेश्वर आपको यदि हंड्रेड परसेंट दे रहा है, उसका टेन परसेंट प्रभु को देना है। यदि आप पूरे महीने आप काम कर रहे हो और आपके पास सैलरी आ चुका है, आपका बिजनेस है, आपका जॉब है, आपका कारोबार है, यदि टेन परसेंट आप नहीं दे रहे हो तो आपने क्या किया? सेब भी खाया और उसके अंदर आपने बीज भी खा लिया। बीज वो ताकि आप और सेब आपको मिले। आमीन। क्योंकि आपको पता है सेब के अंदर जो बीज होता है, यदि आप उसको खेत में बोओगे, वही बीज पेड़ों को उगाना शुरू करेगा और वही पेड़ आपको हजार लाखों क्या देंगे? सेब देंगे। ऐसे ही आपका एक फाइनेंस का बीज, दसवांश ऑफरिंग आपके लाइफ में बड़ी बड़ी आशीषों को लेके आएगा।
यीशु के नाम से आप कभी गरीब रह नहीं सकते हो यदि आप इन प्रिंसिपल्स को यूज करोगे। जब हम प्रभु में आए थे, हमें नहीं पता था, पास्टर ने हमें कभी नहीं सिखाया, हम कमी में थे। सेवकाई चल रहा था, कमी में थे। सेवकाई चल रहा था, पास्टर का काम कर रहे थे, हम कमी में थे। पर जब प्रभु के वचन से प्रभु ने हमें भेद दिया, जब हमने दसवां देना शुरू किया, कमी खत्म होता हुआ गया, हम समृद्धि से समृद्धि में आगे बढ़ते हुए गए। आमीन। आप परमेश्वर को कभी भी डोनेशन दे नहीं सकते हो। परमेश्वर को आज पैसा नहीं चाहिए। परमेश्वर आज आपके पैसे को, दसवांश को इसलिए ले रहा है ताकि वो तुझे ब्लेस करना चाहता है। परमेश्वर को आपकी पैसा नहीं चाहिए, परमेश्वर आपको और ब्लेस करना चाहता है, इसलिए वो लेता है। आमीन। आपको पता है क्वीन सीबा एक रानी थी, उसने सुनी सुलेमान एक विजडमफुल बंदा है, बुद्धिमान बंदा है। वो उसने सुनी थी, वो जाके बोलने लगी मैंने सुनी है, पर मैं जाके क्या करूँगा, सुलेमान से मिलूँगा, परखूँगा उसको, कुछ बातें पूछूँगा मैं उससे। आपको समझ आ रही है? कुछ बातें मैं क्या करूँगा, पूछूँगा, क्योंकि मेरी बात समझ रहे हैं, और उससे परखूँगा कि सच में क्या वो बुद्धिमान है। आपको समझ आ रही है? यदि वो बुद्धिमान है तो मेरी क्या करेगा, क्वेश्चंस का आंसर देगा। वो गई और बाइबल कहते हैं सुलेमान ने एक एक प्रश्न का उत्तर दिया। जब रानी क्वीन सीबा उससे मिलने गई, वो खाली नहीं गई। आपको पता है जब आप प्रभु के घर में आते हो, आप खाली आते हो, तो ये बड़ी दिक्कत वाली बात है, क्योंकि आपको पता नहीं है जिससे आप मिलने आ रहे हो वो एक राजा है। एक रानी सीबा परखने के लिए जा रही है राजा को, खाली नहीं जा रही है। सोना, बाइबल कहते हैं बहुत सारे सोना को लेके जा रही है वो। कितने सारे? बहुत सारे सोना को लेके जा रही है। बहुत सारे मणि से लदे हुए ऊँट और साथ लिए हुए यरूशलेम को वो आई। सुलेमान के पास पहुंचकर अपने मन की सब बातें के विषय में उससे बातें करने लगी। आपको पता है जब वो जाने लगे, सुलेमान ने बोला मांग तुझे क्या चाहिए। उसके मांगने के अनुसार सुलेमान ने उतना ही दिया। और सुलेमान ने उदारता से बाइबल कहती है क्वीन सीबा को और ऑफरिंग दिया। जब राजा रिसीव करते वेट को, वो उतना ही ज्यादा देते हैं। आमीन। इसलिए यदि आप पढ़ोगे नीति वचन, नीति वचन आ, तीन के यदि आप दस में पढ़ोगे या नौ में पढ़ोगे, तीन की नौ में यहाँ पे लिखा हुआ है, अपनी संपत्ति के द्वारा अपनी भूमि की पहली उपज देकर यहोवा का आदर करना। परमेश्वर का आपका डोनेशन नहीं चाहिए, परमेश्वर का आपका पैसा नहीं चाहिए, परमेश्वर का आपका आदर चाहिए। वो एक किंग्स ऑफ किंग्स है, वो एक लॉर्ड्स ऑफ लॉर्ड्स है, वो राजाओं का राजा, प्रभु का प्रभु है। जब आप उससे मिलने आ रहे हो, आप खाली आ रहे हो।
जब चार ज्योतिषी उससे मिलने गए, वो सोना को, लोबान को लेके गए। जब वो पैदा हुआ था यीशु, उनको पता है ये एक राजा है, उनको पता है ये उद्धार करता है। जब हम कलीसिया में आते हैं, हम निरादर के साथ आते हैं। आमीन। परमेश्वर चाहता है कि आपकी ऑफरिंग में आदर पाया जाए। मैं राजा को देने जा रहा हूं। किसको? क्या राजा को किसी प्रकार की कमी होती है? किसी प्रकार की घटी होती है? तो आपके देने से क्या वो अमीर हो जाएगा? परमेश्वर को कुछ नहीं चाहिए आपका, परमेश्वर को आदर चाहिए। पहलौठा देखे, दूसरा नहीं, पहलौठा। जब सैलरी आती है लोग सब चीज, सब चीज यूज कर लेंगे, बचा कुचा चीज चर्च में लेके आएंगे और प्रभु को देंगे। बचा कुचा चीज ऑफरिंग में बचा कुचा चीज देते हैं। क्या वो प्रभु से आशीष पाएंगे? कभी नहीं पाएंगे, क्योंकि प्रभु पहलौठा चाहता है, पहला फल चाहता है। बाबा कहते हैं, अपनी संपत्ति के द्वारा अपनी भूमि की पहली उपज दे, दूसरी उपज नहीं, तीसरी उपज नहीं, पहली उपज देकर उसकी आदर कर। इस प्रकार तेरे खत्ते भरे रहेंगे और पूरे रहेंगे। आज आपके खत्ते भरे और पूरे क्यों नहीं है? क्योंकि आप राजा को आदर नहीं देते हो। जब आप राजा के पास आते हो तो आपको आदर के साथ आना है, हॉनर के साथ आना है, अपने ऑफरिंग को लेके आना है, अपने दसवांश को लेके आना है। जब आप आदर के साथ उसको देना शुरू करोगे तो वो आपके खत्तों को भर देगा। वो आपके खत्ते, आपके अकाउंट भरे रहेंगे और पूरे रहेंगे। तो आप कभी नहीं बोलोगे मैं कमी में हूं। आप कभी नहीं बोलोगे मैं घटी में हूं। आप कभी नहीं बोलोगे मैं क्या हूं, घटी में हूं। आप कभी नहीं बोलोगे मैं कमी में हूं, क्योंकि वचन कहता है जब तू पहलौठा देखकर उसकी आदर करता है तो परमेश्वर तेरे खत्ते को क्या करता है, भरता है। और तेरे रसकुंडों से बाइबल कहती है नया दाख मधु उमड़ता रहेगा। तेरे बिजनेस में नया बरकत आता रहेगा, नया बरकत आता रहेगा, नया आशीष आता रहेगा। कब? जब आप परमेश्वर को आदर देते हो। तो परमेश्वर आज कुछ नहीं चाहता, आपके फाइनेंस में वो आदर चाहता है। आमीन। जब आप उसको पहलौठा दे के उसकी आदर करोगे, वो आपके खत्तों को भरेगा। कितने सारे, कितने सारे लोग बोलते हैं, आपको पता है महंगाई बढ़ रही है संसार में, क्या बन रही है? अरे महंगाई बढ़ रही है, कैसे जिएंगे, कैसे खाएंगे, कैसे खरीदेंगे? मैं वो दिखाता है कि आप परमेश्वर के ऊपर विश्वास नहीं करते हो। यदि महंगाई बढ़ रहा है, प्रभु तुझे भी बढ़ाएगा। महंगाई से ज्यादा आप बढ़ोगे, आपको महंगाई महंगाई नहीं लगेगा। आमीन। क्यों? क्योंकि परमेश्वर तुझे भी बढ़ाएगा। क्योंकि मेरी बातें समझे।
सो महँगाई महँगाई नहीं लगेगा आपको। जब आप अपनी ऑफरिंग में दसवांश में फेथफुल रहोगे, जैसे महँगाई बढ़ रहा है उससे भी महँगा आप होते हुए जाओगे। आप अपने बिजनेस में, जॉब में, in every area of your life में आप आगे बढ़ते हुए जाओगे, आशीष पाते हुए जाओगे। पर क्या करना है? उसको पहले उठा देना है। आमीन। कितने सारे विश्वासी बोलते हैं दसवांश पुराने नियम है। दसवांश हम कौन से बंदे हैं? नए नियम के बंदे हैं। यदि आप नए नियम के बंदे हो तो भजन संहिता 91 क्यों मानते हो आप? यदि आप नए नियम के बंदे हो तो आप भजन संहिता 23 क्यों मानते हो आप? यदि आप नए नियम के बंदे हो तो नए पुराने नियम की आप बातों को क्यों मान रहे हो? उन वचनों को क्यों आप मनन करते हो? और पुराने नियम एक्सोडस निर्गमन 19 से शुरू हुआ, पर अब्राहम ने दसवांश दिया, इसहाक ने दसवांश दिया, याकूब ने दसवांश दिया। तब तो कोई व्यवस्था ही नहीं था, तब तो कोई नया नियम भी नहीं था, पुराने नियम ही नहीं था। जब नियम ही नहीं था तब उन्होंने दसवांश दिया। अब्राहम के पास कौन सा नबी आया, कौन सा Aakash Angel आया, उसको सिखाया अब्राहम तुझे दसवांश देना है। जब उसने लूट का माल पाया, बाइबल कहती है ऑटोमेटिकली उसने मलिक सिद्दीक को दसवांश दिया। और मलिक सिद्दीक कौन था? यीशु नासरी था। इब्रानी की पुस्तक में लिखा हुआ है मलिक सिद्दीक कौन था? यीशु मसीह था, जो परमेश्वर के स्वरूप में था। यदि अब्राहम कब था? अब्राहम पुराने नियम नहीं बोल सकते अब्राहम को आप। अब्राहम ना तो पुराने नियम में था, अब्राहम ना तो नया नियम में था, अब्राहम आउट ऑफ नियम में था। और उसको किसी ने नहीं सिखाया, कोई नबी ने, कोई प्रॉफिट ने, कोई टीचर ने नहीं सिखाया तुझे दसवांश देना है। पर ऑटोमेटिकली उसने क्या किया? प्रभु को दसवांश दिया। क्योंकि जो दसवांश देना वो एक रेवलेशन है। जैसे पौलुस कहता है कि मुझे किसी ने ये वचन नहीं सिखाया। आमीन। ये वर्ड जो मैं तुम्हें सिखाता हूं पवित्र आत्मा के द्वारा ये प्रकाश मैंने पाया। जो वर्ड मैं तुम्हें सिखाता हूं पतरस ने नहीं सिखाया, जो प्रकाशन मेरे पास है वो किसी मैन ऑफ गॉड ने नहीं सिखाया, पर पवित्र आत्मा के द्वारा प्रकाश मुझे मिला। तो देना एक प्रकाशन है। आज हम देते परमेश्वर को क्यों है? प्रकाशन के द्वारा। आमीन। क्योंकि हमें पता है जब हम 100 में से 10% प्रभु को देके आदर करते हैं, प्रभु को बोलते हैं प्रभु जो आपने दिया हम आपको देते हैं, तो प्रभु हमारे 90% को बढ़ाना शुरू करता है, मल्टीप्लाई करना शुरू करता है। मैं और आप और आपके घराना कभी गरीब नहीं रहेगा, आपके जनरेशन कभी कमी में नहीं रहेगा, because of you. आपके देने की वजह से आपके पूरे पूरे जनरेशन समृद्धि में वो जीना शुरू करेंगे, अमीरता में जीना शुरू करेंगे। आपके नाती पोतों को पता भी नहीं होगा कमी क्या होगा। क्यों? क्योंकि जो बंदा बीज बोता है वो अमीरता में आगे बढ़ता जाता है। बीज बोने का मतलब क्या है? अमीरता है।
इसलिए शैतान आपको रोकता है, कितने सारे विश्वासी को रोकता है, दसवांश मत दे, दसवांश मत दे, क्योंकि शैतान को पता है जिस दिन दसवांश देगा शैतान को भागना पड़ेगा। परमेश्वर किसको डांटेगा? नाश करने वालों को, जो तेरे पैसे, पैसे को चोरी कर रहा है, जो तेरे बिजनेस को नाश कर रहा है, वो डांटेगा जब तू दसवांश देगा। इसलिए शैतान विश्वासियों को कान में डालेगा, दसवांश नहीं देना, पास्टर लूट रहा है, पास्टर ये कर रहा है, वो कर रहा है, क्योंकि शैतान को पता है वो बहुत बुद्धिमान है। यदि विश्वासी कंटिन्यूसली दसवांश देना शुरू करेगा, फेथफुल रहेगा, प्रभु को आदर देगा, पहले उठा देके, ये अमीरता में बढ़ता जाएगा, ये समृद्धि में बढ़ता जाएगा। आमीन। देने में बहुत बड़ा पावरफुल, देना बड़ा पावरफुल एक रेवलेशन है। आमीन। लास्ट गवाही देके मैं खत्म करता हूँ। जब हमारा चर्च बन रहा था और उस समय एक मीटिंग में हमें बीज बोना था, एक पास्टर का मीटिंग होने वाला था। सो हमने प्रॉमिस किया था जब आप मीटिंग करोगे, कॉन्फ्रेंस करोगे, हम बीज देंगे। उस समय ये घर भी बन रहा था, उस समय हमें तीस चालीस हजार इस भवन के लिए चाहिए था, चर्च बिल्डिंग बनाने के लिए। आपको पता है क्या हुआ? परमेश्वर की आत्मा ने बोला हमें बीज बोना है। हमारे पास कमती में दस पंद्रह हजार रुपया था, हमने पूरा का पूरा बीज बो दिया, अपने अकाउंट को खाली कर दिया। परमेश्वर की आवाज सुनने के द्वारा प्रभु ने बोला बीज को क्या कर दे, बो दे, सब चीज मैं जुगाड़ करूंगा। तो हमें तीस हजार चाहिए था, तीस चालीस हजार। आप कहता दो दिन के बाद किसी ने हमारे अकाउंट में तीस चालीस हजार क्या किया, बीज बोया। यदि हम वो अमाउंट नहीं देते, क्या परमेश्वर हमें वो ज्यादा अमाउंट देता जिसके हमें नीड था? क्योंकि परमेश्वर बोलता है आप इस संसार में अपने पैसे इकट्ठा मत करो, पर परमेश्वर के राज्य में बीज बो और ठीक समय पे तुम्हें क्या हो जाएगा, मिल जाएगा। परमेश्वर तुम्हारे सारे जरूरतों को क्या करेगा, पूरा करेगा। आमीन। आइए मैं आपके लिए आज प्रार्थना करता हूं, परमेश्वर आज आपको देने वाला बनाए, लेने वाला नहीं, क्योंकि बाइबल कहती है कि परमेश्वर आपके हाथों को लेने वाला नहीं, देने वाला बनाएगा। और देना परमेश्वर का कैरेक्टर है। लॉर्ड आज तेरे बच्चों के अंदर आपका कैरेक्टर आ जाए यीशु के नाम से, आपका स्वभाव आ जाए यीशु के नाम से, by the power of the Holy Spirit. आपका कैरेक्टर आ जाए in the name of the Lord Jesus Christ. तेरे बच्चे ब्लेस होते हुए जाए, आशीषित होते हुए जाए, प्रॉस्पर होते हुए जाए, यीशु के नाम से हम प्रार्थना करते हैं। Amen and amen.